हेलो फ्रेंड, आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे तीन आर्टिकल। इनमें से पहला आर्टिकल ये चेतन भगत जी का है, जो कि ये कुछ इकोनॉमिक अपनी जो जीडीपी है उसकी वृद्धि दर को दस फीसदी करने के लिए इनके कुछ मतलब कि काफ़ी इनोवेटिव सजेशन इन्होंने दिए हैं कि जो किस प्रकार से तीव्रता से अपनी जो जीडीपी की विकास दर है उसको दस फीसदी तक पहुंचाया जा सकता है। तो ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, इसको हम लोग डिस्कस कर डिस्कस करेंगे यहाँ पास। और दूसरा आर्टिकल अपना है ये जो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो हुआ था संयुक्त राष्ट्र संघ का जलवायु आपदा शिखर सम्मेलन जो वहाँ पास हुआ था, तो उस पर जो भारत की तरफ से इनिशिएटिव लिए गए थे या उसमें भी जो भी चीज़ें निकल के मतलब कि देखने को मिली वहाँ पास, तो इस बारे में भी इस आर्टिकल में दिया है, तो उस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे यहाँ पास। और ये तीसरा आर्टिकल है, तो ये जो है तो ये हालांकि जो अपनी मतलब मोदी सरकार है तो इसके जो फॉरेन डिप्लोमेसी है तो इसको ये अप्रिशिएट करता है, तो इसके बारे में डिस्कस कुछ करेंगे ना। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का पहला आर्टिकल। यह है कि कुछ ऐसे कदम जिससे कि दस फीसदी वृद्धि दर हासिल की जा सके ना। तो ये चेतन भगत जी का आर्टिकल है, इस पर डिस्कस करते हैं कि जैसे कि अपनी एक प्रकार से जैसे वर्तमान सरकार जो है तो ये काफ़ी मतलब कि राजनीतिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो काफ़ी मतलब स्थायी भी है, हो गई है। तो निश्चित तौर पे इसके लिए जो टारगेट होना चाहिए, तो अब जो दस फीसदी जो है तो एक नॉर्मल सी बात है कि यहाँ पास जो इसका बेंचमार्क सेट होना चाहिए, दस फीसदी तक विकास दर हासिल हासिल करना होना चाहिए, क्योंकि पिछली सरकारों में लगभग तो आठ फीसदी तो था हाँ। तो यहाँ पास जो है तो इसी बारे में यहाँ पास राइटर द्वारा एक्सपेक्ट किया गया है कि कम से कम लगभग दस फीसदी यहाँ पास जो है तो विकास दर सेट होना चाहिए और उसको हासिल करने के लिए यथोचित कदम भी उठाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पास जो है तो कैसे इसको मतलब कि इम्प्रूव किया जा सके ना, कैसे बढ़ाया जा सके, तो इस पर यहाँ पास राइटर फोकस करते हैं और कुछ यहाँ पास प्रभावी कदम मतलब कि सजेशन भी यहाँ पास सुझाते हैं। और साथ ही साथ जैसे कि अपने इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट के लिए जो है तो बुनियादी ढांचे में इसको सुधारने के लिए काफ़ी इन्वेस्टमेंट की भी ये बात करते हैं। तो हालांकि जो है तो लॉन्ग कर लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ज़्यादा ये सजेशन वो होते हैं कि लंबे वक्त के लिए मतलब ये कदम माने जाते हैं, है ना। तो इसीलिए जो है तो इसमें मतलब कि तीव्रता के साथ कुछ ऐसे इन्होंने डिप्लो मतलब कि बताया है कि जिससे कि जल्दी ही मतलब ठोस कदम जल्द मतलब कि जिससे कि अपनी जो अर्थव्यवस्था है उसको तेज़ी से वृद्धि की तरफ मोड़ा जा सकता है, उसमें वृद्धि गति दी जा सकती है ना। ऐसे कुछ कदम उन्होंने सुझाए हैं, जैसे हालांकि जैसे कि कुछ कदम तो जैसे कि इसमें जो अपना नियंत्रण है है ना, अस्थिरता का माहौल भी होता है कि जैसे कभी टैक्स कम कर दिया कि अचानक बढ़ा दिया गया, तो इस तरह से एक अस्थिरता का भी माहौल होता है। तो इन चीज़ों पे भी मतलब कि ध्यान दिया गया है कि इन चीज़ों से मतलब सरकार को बचना चाहिए, है ना, ज़रूरत से ज़्यादा नियंत्रण से भी बचने की ज़रूरत है। वहीं पर क्योंकि ये रिकॉर्ड भी रहा कि कोई भी यदि प्रमुख देश है तो वो निजी क्षेत्र को जब तक कुछ फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देगा तो उसके बिना दस फीसदी तो विकास दर हासिल नहीं कर पाया है, है ना। तो ये पॉसिबल भी नहीं है। यहाँ पर जैसे कि एक उदाहरण भी दिया गया है कि जैसे यदि कोई पतंग नॉर्मल उड़ाई जाती है तो वो डोर से पतंग को तो नियंत्रित कर सकते हैं, लेकिन यदि उसको और ज़्यादा ऊंचाई तक उड़ाना हो तो हमें अपनी जो डोर है तो उसको धीमी करने की ज़रूरत, मतलब कि और छोड़ने की ज़रूरत होती है, ढीली करने की ज़रूरत होती है। तो इसीलिए यहाँ पर है कि गवर्नमेंट को भी कुछ फ्लेक्सिबिलिटी देने की ज़रूरत है, है ना, इसको तभी जा कर के मतलब ज़्यादा अच्छे से जीडीपी में बूस्ट मिलेगा। और वैसे भी जैसे कि भारत का वर्तमान जीडीपी देखा जाए दो हज़ार उन्नीस का तो जो लगभग तीन लाख करोड़ डॉलर का है, है ना, तो इसकी अपेक्षा की गई है। तो दस फीसदी की जो दर है तो उसके लिए लगभग लगभग थ्री हंड्रेड अरब डॉलर की आर्थिक गतिविधि की ज़रूरत होगी, जिसके लिए हालांकि जो वर्तमान पाँच फीसदी की विकास दर है इसमें अतिरिक्त पाँच फीसदी के और एफर्ट की ज़रूरत है। इसमें से अप्रॉक्स वन फिफ्टी अरब डॉलर जो है तो एक्स्ट्रा की ज़रूरत है ना। तो इसमें से जो है तो अप्रॉक्स लगभग देश भर में लगभग प्रतिदिन चालीस करोड़ डॉलर या तीन हज़ार करोड़ रुपए की अतिरिक्त आर्थिक गतिविधियों के लिए यहाँ पास राइटर ने कुछ छः व्यवहारिक कदम सुझाए हैं, जिससे कि मतलब कि दस फीसदी तक वृद्धि हासिल करने में कुछ हद तक क्षमता हासिल हो सकती है। तो यहाँ पास उन्होंने कुछ जो प्रभावी कदम उठाने की बात की है, तो यहाँ पर उनमें से जैसे है कि पहला है कि रियल एस्टेट पे, है ना। हालांकि यह जो क्षेत्र है तो बड़े पैमाने पे इस पर देखा कि आर्थिक गतिविधियाँ उपभोक्ता इसमें बहुत ही ज़्यादा उपभोक्ता जो है तो जो भी मतलब कि जैसे क्षेत्र हैं तो बड़े पैमाने पर आर्थिक गतिविधियाँ उपभोक्ता के मनोभावों को संचालित करता है ये क्षेत्र जो रियल एस्टेट है, है ना। और ये देखा गया कि इसमें काफ़ी मतलब पिछले पाँच सालों से इसमें काफ़ी एकदम स्थिरता का माहौल सा है ना। तो इसके लिए ये किया जा सकता है कि जो दूसरी संपत्ति हैं तो उनसे जो अपेक्षित किराया है तो उसको हटा करके, है ना, इसमें मतलब कि इससे निजात पाई जा सकती है, इसमें कुछ ज़्यादा इसको बूस्ट दिया जा सकता है रियल रियल एस्टेट सेक्टर को। तो इसके लिए जो है सरकार को इस तरह कदम उठाने चाहिए कि जैसे कि दूसरे एसेट्स वगैरह हैं तो उसमें से जो अपेक्षित जो किराया है तो उसको कम या हटा दिया जाए, है ना। क्योंकि ये तो ठीक उसी प्रकार से हो जाएगा कि जैसे कुछ मतलब नकदी पड़ी है तो उसमें हम अपेक्षित ब्याज या टैक्स वसूलने के उस पर उसमें इन्वेस्ट उसको कर दिया जाए। दूसरा यहाँ पर राइटर ने सजेशन दिया है कि जो स्टैम्प ड्यूटी है उसमें कटौती काफ़ी कट, मात्रा में कटौती कर दिया जाए। हालांकि जो स्टैम्प ड्यूटी होता है उसका जो कंट्रीब्यूशन मतलब कि जो उसका टैक्स मिलता है तो राज्यों को मिलता है, तो ये निश्चित तौर पे राज्यों को इसकी भरपाई करनी होगी। तो इससे वहीं जो है तो सरकार को भी बड़े पैमाने पर इससे क्या होगा कि अपनी ज़्यादा मात्रा में ज़मीन भी बेच करके इससे काफ़ी ज़्यादा पैसा खड़ा किया जा सकता है, है ना, प्राप्त किया जा सकता है रियल एस्टेट से। तो ये यहाँ पास रियल एस्टेट हो गया। दूसरा यहाँ पास राइटर ने सुझाव दिया है कि कृषि सेक्टर पे जैसे किस तरह से इम्प्रूवमेंट लाया जा सकता है। तो क्योंकि भारत के परिदृश्य से यदि देखा जाए तो ये खेती को डिनाई नहीं किया जा सकता। यहाँ पास बिना कृषि के तो वृद्धि बहुत ही कठिन हो सकती है, क्योंकि लगभग पचपन फीसदी यहाँ पास भारत की आबादी जो है तो कृषि क्षेत्र पे ही रोज़गार पे डिपेंड है, है ना। और जीडीपी का कंट्रीब्यूशन भी लगभग पंद्रह से सोलह परसेंट कृषि का है। तो इस चीज़ को यदि हम साथ में नहीं लेंगे तो बहुत ही ये मुश्किल होगा ज़्यादा वृद्धि दर हासिल करना, क्योंकि यहाँ जो है तो इस इस क्षेत्र में जैसे ज़्यादातर जो बुनियादी ढांचे हैं उन पर जो केंद्रित जो होते हैं ये दीर्घावधि समाधान होते हैं। हालाँकि जो जल्दी करने वाले रिफॉर्म होते हैं तो उसमें से कुछ सजेशन है, जैसे कि ये जो मेडिकल मारिजुआना यानी भाँग जो होता है तो उसको क्या कर दिया जाए कि लीगल बनाया जाए, है ना। अभी जैसे प्रोहिबिटेड इसकी खेती वगैरह करना, तो इस चीज़ को यहाँ पर राइटर के अकॉर्डिंग कि किसी क्षेत्र में यदि इम्प्रूवमेंट लाना है तो जैसे कि इनको भाँग वगैरह है तो इनकी खेती को वैध सरकार द्वारा वैधता प्रदान कर दिया जाए, क्योंकि जो वर्तमान समय में है तो इसकी काफ़ी ज़्यादा इसका मार्केट काफ़ी डिमांडफुल हो चुका है ये दुनिया में, अरबों डॉलर के इसका उद्योग है, है ना। और यहाँ पास तो ये जो मारिजुआना है तो भारत की संस्कृति से पहले से ही जुड़ा रहा है, है ना। तो किस प्रधान देश होने के बाद भी यदि हम इस क्षेत्र में यदि इसका अच्छे से लाभ ना ले सके तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं है ना। तो यहाँ पर से तो इसे वैधता दे करके हम काफ़ी मतलब कि इससे भी इनकम जनरेट की जा सकती है। और ये हालाँकि हमें अभी लगभग आगे आने वाले जो इस तरह की स्थितियाँ हैं तो आगे बीस या तीस सालों में इस तरह की हमें इसको वैध करना ही होगा, तो क्यों ना अभी कर दिया जाए ना, तो ताकि हम वर्तमान समय में इसका काफ़ी मतलब कि इससे उचित तरीके से वो भी जनरेट कर सकें ना। अब ऐसा है कि किसी भी जो मादक पदार्थ है तो उसकी तरह इसके लिए क्या है कि एक निश्चित तौर पे एक नियामक नीति बनानी तो होगी ही, है ना। तो उसी तरह से इसमें भी एक नियामक नीति बना दिया जाए, लेकिन इसको लीगल बना दिया जाए। ये बात ऐसा राइटर यहाँ पर सजेस्ट सजेशन देते हैं। तीसरा बात यहाँ पास कहते हैं कि विनिवेश पे भी ध्यान देने की किस तरह ज़रूरत है। जैसे विनिवेश पे देखा जाए तो यहाँ पर लक्ष्य तो अर्जित, यहाँ पर सरकार टारगेट तो बनाती है लेकिन लक्ष्य अर्जित नहीं कर पाती है, है ना, क्योंकि बिक्री में काफ़ी समय लगता है, ये लॉन्ग टर्म रिफॉर्म हो सकता है। लेकिन बेहतर तरीका ये भी हो सकता है कि जैसे कोई बीस जो सार्वजनिक इकाई है उनको एक फंड या लगभग डाइवेस्ट को जो है तो उनको जैसे होल्डिंग कंपनी है तो उसमें इंटीग्रेट कर दिया जाए, फिर जो है तो निवेशकों को आकर्षित करने के लिए क्या कर दिया कि जो डाइवेस्ट है उनको जो शेयर काफ़ी डिस्काउंट पर कम उस पर बेच दिया जाए शेयर। तो इससे क्या होगा कि जो ज़्यादातर पूरी जो कंपनियां हैं तो एक बार में इनको बेच करके इनसे जो तो ये जो है सरकार अपने स्ट्रेस को रिलीज़ कर सकती है ना, तो इससे भी एक प्रकार से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। ये और चौथा सजेशन यहाँ पर राइटर ने यहाँ पर दिया है कि कस्टम्स वगैरह जैसे कि कस्टम ड्यूटी वगैरह है तो इसमें भी काफ़ी मतलब कि गड़बड़ देखने को मिलती है ना।
जैसे यहाँ पास हमारे एयरपोर्ट बंदरगाह हैं तो उन पर जो आयात निर्यात पे जो काफ़ी देर हो जाती है ना, इनमें देरी जो होती है उससे क्या होता है कि हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा होती है तो उसमें हम एक टिकने योग्य नहीं रहते हैं ना, हमारे जो गुड्स वगैरह हैं तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा में पिछड़ जाते हैं। तो ये तीव्र गति से बढ़ना है तो हमें इस समस्या को निश्चित तौर पे दूर करने की ज़रूरत होगी, है ना। सरल और एक समान ड्यूटी वाले जैसे सरल और एक समान कस्टम ड्यूटी का समाधान इसके लिए ज़्यादा उचित हो सकता है कि इस दिशा में इस तरह के कदम उठाए जा सकते हैं कि इसको काफ़ी सरल किया जाए, जो प्रक्रिया जटिल है, और साथ ही कस्टम ड्यूटी समाधान भी सुझाए जा सकते हैं, हाँ। और साथ ही जो है तो जांच की मौजूदा प्रक्रिया इसको भी देखते हुए काम करने की इसमें भी ज़्यादा ज़रूरत है, ताकि आर्थिक वृद्धि को ये भी एक प्रकार से बाधा के रूप में है तो ये भी जो है तो ताकि इससे भी निजात मिल सके। पाँचवा यहाँ पर राइटर का सजेशन कि वित्तीय सुधार, जैसे कि कॉर्पोरेट टैक्स में हालांकि जो सरकार ने कटौती की तो काफ़ी स्वागत भरा कदम है, लेकिन इसमें और भी ज़्यादा कुछ किए जाने की ज़रूरत है सरकार को। जैसे कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेंस का टैक्स है उसको भी कम कर दिया जाए, है ना। सरकार जो है तो लॉन्ग टर्म टैक्स में भी गेंस टैक्स जो है तो उसमें भी जो टैक्स लेते हैं तो उसको कम कर दिया जाए या हटा ही दिया जाए, हटाने की बात यहाँ पर राइटर करते हैं। और जो है तो रुपया अपना है तो उसको पूरी तरह से परिवर्तन परिवर्तनीयता की ओर भी जाना चाहिए, है ना, पूर्ण परिवर्तनीयता की ओर जाना चाहिए। वहीं जो है तो लोगों की वैश्विक आमदनी है तो उस पर जो टैक्स लगते हैं तो उस पर भी कर ना लगाया जाए, है ना। सरकार इस दिशा में भी कुछ कर कदम उठा सकती है। इससे जो है तो कम से कम इस तरह के दस साल तक के लिए कदम उठाए तो इससे काफ़ी ज़्यादा न तो राजस्व का ज़्यादा हानि भी नहीं देखने को मिले, क्योंकि वैसे भी जो विदेशी कर होते हैं तो उसके भुगतान पर सरकार वैसे भी क्रेडिट क्रेडिट दी जाती है। तो ये जो है तो इससे क्या होगा कि यदि इस तरह के ए, मतलब कि सुधार लाए जाएंगे तो इससे क्या है कि वैश्विक निवेशक और कंपनी है तो भारत की तरफ निश्चित तौर पर आकर्षित होंगी और इसकी वर्तमान में ज़रूरत भी भारत को है ना। तो इस तरह के रिफॉर्म लाए जाएँ। वहीं छठवां सजेशन राइटर का है कि जो इन्वेस्टर प्रोटेक्शन बिल की भी खास तौर पे ज़रूरत है, क्योंकि जैसे यहाँ पास देखा गया है कि हमें निश्चित तौर पे ध्यान देने की ज़रूरत है, कोई भी यदि निवेशक होता है तो वो पहली बात तो वहाँ पर राजनीतिक स्थिति और भविष्य का जो है तो अनुमान लगा करके ही निवेश करता है। ये सपोज यदि किया जाए कि जैसे कि कोई भी दस साल की टैक्स रेट किसी भी कंट्री पे है, ठीक है, वहाँ पर और अन्य लागत है तो उसके प्रेडिक्शन कर लिया गया और फिर उस पर से जो एक प्रकार से अपना फाइनेंशियल मॉडल बना लिया गया किसी कंपनी द्वारा। अब जो है तो अब इसमें अचानक क्या है कि राजनीतिक स्थिति या कि सरकार अचानक उसमें कुछ उसका टैक्स में चेंजेस कर देती है, बदल देती है, तो ये जो उसने पहले से जो फाइनेंशियल मॉडल तैयार किया बनाया था तो उसका एस्टीमेट तो बिगड़ जाएगा। तो इससे क्या होगा कि इस तरह अस्थिरता ना बने तो इसलिए ऐसे कानून हमें बनाने की ज़रूरत है जो कि उससे इन अनिश्चितताओं से उनको जो है तो एक प्रकार से निजात दिला सके, है ना, और स्थायी स्थायित्व प्रदान कर सके, ताकि और ऐसे नीतिगत और कर संबंधी बदलाव ना हो जो कि भारतीय बिजनेस के खिलाफ हों। तो उनके लिए एक प्रकार से विश्वास का ही माहौल बनाने की ज़रूरत है यहाँ पास। और बढ़ता हूँ जैसे कि इसमें ठोस जो बढ़ती अर्थव्यवस्था उसको ठोस आधार देने, लंबी देने के लिए, हालांकि जो लंबी कदम की अवधि के लिए, मतलब कि लंबी अवधि के ही कदम उठाने होंगे। हालांकि बुनियादी ढांचा जो है तो इसके लिए सबसे ज़्यादा बड़ा क्षेत्र माना जाता है कि यदि हमें लॉन्ग टर्म रिफॉर्म के लिए क्या होगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर के उस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होगी। जहाँ पर हालांकि सरकार ने बहुत कुछ कदम उठाए भी हैं, जैसे कि इसमें और भी कुछ करने की किए जाने की ज़रूरत है, जैसे कि अपनी बेहतर सड़कें हों, बंदरगाह वगैरह भी और विमानतल हैं, सेल फोन नेटवर्क वगैरह काफ़ी स्ट्रॉन्ग किए जाने की ज़रूरत है। वहीं बिजली पानी है तो इनकी उपलब्धता भी बेहतर तरीके से करने किए जाने की ज़रूरत है, ताकि हमारा जो है तो भारतीय बुनियादी ढांचा हो तो काफ़ी सुधार उसमें दिया जाए हो सके, है ना। तो इस दिशा में भी सरकार को काफ़ी कुछ किए जाने की भी ज़रूरत मतलब कि ज़रूरत है, तभी जा कर के हमें मतलब कि ज़्यादा तीव्रता से आर्थिक वृद्धि हम हासिल कर सकते हैं। और साथ ही जो है तो ज़रूरत से ज़्यादा नकारात्मक बातें जीडीपी के आंकड़े जैसे हैं कि ये बहुत ज़्यादा इनका राजनीतिकरण है, पराजयवादी रवैया है जो है, तो इनकी बजाय हमें जो है तो इन पे नियंत्रण करते हुए हमें जो है तो ज़्यादा हाई जीडीपी दर को बढ़ाने की ज़रूरत है यहाँ पास, उस पर ध्यान विशेष तौर पे देने की ज़रूरत है, ना कि ज़्यादा टैक्स कलेक्शन करने पे फोकस करने की ज़रूरत है बस। तो इस आर्टिकल में इतना ही, चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है मोदी ब्रांड कूटनीति का जल, मतलब यहाँ पास अभी जो Howdy modi प्रोग्राम हुआ था ह्यूस्टन में, तो उसी पे उसी प्रोग्राम से रिलेटेड यहाँ पास जो है तो मोदी की एक प्रकार से बिहेवियरल डिप्लोमेसी को यहाँ पास राइटर कुछ उजागर करते हैं। हालांकि कुछ यहाँ पास पॉलिटिकल भी है, तो हालांकि यहाँ पास राइटर ने काफ़ी अप्रिशिएट किया है इंडिविजुअल तौर पे पीएम को, है ना। तो जैसे कि यहाँ पास जो हाउडी प्रोग्राम हुआ था ह्यूस्टन में, तो वहाँ पास लगभग मोर देन फिफ्टी थाउजेंड जो अनिवासी भारतीय थे, तो उनको उनके साथ जो है तो ट्रंप का मतलब कि मंच साझा किया जाना एक प्रकार से बहुत ही मतलब कि यह एक कूटनीति ही कही जा सकती है, है ना, कि वहाँ के जो तो आने वाले इलेक्शन को भी देखते हुए जो है तो राष्ट्रपति के होने वाले इलेक्शन वहाँ पर आगे जो होने वाले, तो इसमें जैसे कि हालांकि जो भारत अमेरिका में जो बसे हुए जो भारतीय वो हैं, है ना, तो वो स्पेशली तौर पे जो है तो डेमोक्रेट्स के ज़्यादा करीब है वैसे भी, है ना, जबकि ट्रंप जो है रिपब्लिकन्स के तो उनके उनसे ज़्यादा नज़दीकियाँ नहीं, तो इस क्षेत्र में कुछ इससे राजनीतिक लाभ भी हो सकता है। तो इस दृष्टिकोण से शायद हो सकता है कि ये वहाँ पास ज़्यादा मतलब कि ट्रंप भी रहे हों। और जो है तो ये साथ ही जैसे इसके लिए ये भी कहा जा सकता है कि यह मोदी जी की जो है तो एक प्रकार से डिप्लोमेसी भी है कि इस चीज़ को वैश्विक दुनिया भी एक्सेप्ट करती है, है ना। उनकी जो व्यक्तिगत व्यक्तिगत रिश्ते हैं या डिप्लोमेसी है तो काफ़ी मतलब कि अच्छी है, जिससे हमारी जो विदेश नीति भी है तो काफ़ी मतलब कि समृद्ध हुई है, है ना। और हमारे रिश्ते भी काफ़ी ज़्यादा प्रगाढ़ हुए हैं अन्य देशों से। जैसे कि यहाँ पर से देखा जाए तो इसके इसमें जो है तो सात पे हमारे जो विदेश मंत्री हैं उनका भी काफ़ी ज़्यादा योगदान साथ ही मतलब क्योंकि एक प्रकार से वो एक प्लेटफार्म तैयार कर देते हैं और बाकी यहाँ पास तो वक्तव्य कौशल के उस पर वो मतलब कि पीएम काफ़ी मतलब अपनी कूटनीति से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी करते हैं। अब वर्तमान में जो हमारे विदेश सचिव भी जयशंकर रहे हैं तो वो भी जैसे चीन, अमेरिका जैसे वहाँ पर भारतीय राजनयिक के तौर पे भी काम कर चुके हैं तो काफ़ी उनको कूटनीति का काफ़ी लंबा अनुभव है। तो इसके शायद है कि भारत को जो कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को और भी ज़्यादा अच्छे बनाने में ये भी एक प्रकार से सहायक होगा। और उस दिशा में काफ़ी काम भी हुए हैं, जैसे कि रूस के साथ भारत के रिश्ते भी तो काफ़ी सुदृढ़ हुए हैं, है ना। वहीं अमेरिका के साथ भी दोस्ती में प्रगाढ़ता देखने को मिली है और चीन को भी भारत एक प्रकार से साथ ही में मतलब कि उससे भी काफ़ी अच्छे संवाद विकसित करने में सफल रहा है। और ये यहाँ तक कि भारत की एक प्रकार से कूटनीतिक कौशल की सफलता ही इसको कहा जा सकता है। जैसे कि भी देखा जाए कि जो ओबामा के समय जो हिंद प्रशांत और हिंद महासागरीय क्षेत्र में जो भारत के साथ एक साझा सामरिक विजन संबंधी समझौता हुआ था तो उससे चीन काफ़ी मतलब कि डिस्टेंस उससे वो क्रिएट हो गई थी कि इससे चीन को काफ़ी मतलब कि बुरा उससे फील हुआ था। तो जब ये स्पष्टीकरण किया गया कि खुफिया सूचना का आदान प्रदान ही होगा इस समझौते के तहत और सामुद्रिक निगरानी या समुद्र संबंधी नियम कायदे इनका अनुपालन ही सुनिश्चित करने से जुड़ा ये मामला है मतलब सीमितता है इसकी। फिर भी मतलब कि इससे चीन काफ़ी नाखुश था। और साथ इसके देखा भारत अमेरिका जो है तो परमाणु करार और रक्षा संबंधी सौदों को लेकर भी चीन में असहजता देखने को मिली थी। तो इन घटनाओं के बावजूद भी भारत जो है तो उसकी चीन के साथ काफ़ी सद्भावनापूर्ण संवाद भारत ने स्थापित किया है इसमें। और इसके उदाहरण देखे जा सकते हैं कि जैसे अभी जो पिछले कार्यकाल में अपने जो विदेश मंत्री थी सुषमा स्वराज तो जब वो चीन दौरे पे गई थी तो जैसे जो शी जिनपिंग जो कि प्रोटोकॉल को तोड़ करके उनकी अगवानी के लिए आगे आए थे और बैठक की थी। जबकि जो वो एक मतलब हमारे विदेश मंत्री एक मंत्री ही थी, ना कि कोई राष्ट्राध्यक्ष। और प्रोटोकॉल तो एक प्रकार से राष्ट्राध्यक्ष भी उसमें तोड़ा तोड़ा तोड़ते हैं प्रायः। तो उस बैठक में के बाद जब शी जिनपिंग ने भी ये मतलब कि काफ़ी विश्वास व्यक्त किया था जैसे मैं चीन भारत के रिश्तों के भविष्य को लेकर के पूरी तरह आश्वस्त हूँ और मेरा मानना है कि दोनों देशों के आपसी रिश्तों को आगे बढ़ाते हुए वास्तविक प्रगति हासिल होगी। तो इस तरह जहाँ मोदी भारत और अमेरिका परमाणु करार के परिप्रेक्ष्य में भारत को अमेरिका के करीब ले जाने में जुटे हैं तो वहीं जो है तो चीन और भारत के मध्य सरहद को लेकर जो विवाद है तो उसको भी सुलझाने में काफ़ी मतलब ज़मीन स्तर पर काफ़ी अच्छे काम हुए हैं। और इसके सकारात्मक नतीजे भी देखे जाते हैं, एक प्रकार से सोची सोची समझी और सफल कूटनीति भी इसको, इसको कहा जा सकता है। और इसमें जैसे 2016 में भी रिपब्लिकन डोनाल्ड ट्रंप को वहाँ पास बसे भारतीय जैसे हैं तो उनको भी लगभग जो भारतीय हैं तो उनके लगभग चौदह फ़ीसदी मत मिले थे पिछले उस पर तो इसमें भी जैसे कि ये अपने अनिवासी भारतीय समुदाय है तो इसको समर्थन हासिल करने की उम्मीद निश्चित तौर पे वहाँ के मतलब डेमोक्रेट पार्टी को है। तो इस दिशा में भी मतलब एक प्रकार से डिप्लोमेसी यहाँ पास है कि दोनों अपने संबंधों में भी एक प्रकार से मधुरता लाने में और वहाँ पर दोनों के हित में भी एक प्रकार से एक सकारात्मक कूटनीति ही कही जा सकती है ना। और आज वर्तमान समय में जैसे कि रूस भारत की अमेरिका से काफ़ी ज़्यादा नज़दीकी भी बढ़ी थी, जैसे एस फोर हंड्रेड को लेकर के, लड़ाकू विमान को लेकर के जैसे कुछ सौदे हुए थे, तो अमेरिका के विरोध के बावजूद भारत ने रूस से ये चीज़ें परचेज़ की थी। तो इससे क्या हुआ कि विश्वास भी, रूस का भी विश्वास बढ़ा और वो अमेरिका दबाव की, अमेरिका के दबाव के बाद भी मतलब कि भारत रूस से ये चीज़ें आयात कर रहा है। तो इससे क्या है कि भारत ने इन देशों को काफ़ी इनसे बेहतर तरीके से अपने जो विदेश, विदेशी संबंध है तो काफ़ी प्रगाढ़ता के साथ बनाया है। वहीं जापान के साथ भी भारत के काफ़ी मधुर संबंध देखने को मिले हैं और वहीं इज़राइल के साथ भी काफ़ी अच्छे संबंध हैं। तो ये एक प्रकार से कूटनीतिक दृष्टि से देखा जाए तो ये एक नया डायमेंशन ही है कि ये जो यूएई के रिश्ते इसमें कह सकते हैं काफ़ी इसमें सकारात्मक कदम देखने को मिल रहे हैं। और ये एक प्रकार से भारत की जो है तो वैश्विक शक्ति के रूप में जो है तो काफ़ी सफल कूटनीति इसको कहा जा सकता है, एक उपलब्धि के तौर पे ही इसको देखा जा सकता है। हाँ, इस आर्टिकल में इतने ही, बस चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल जो है तो ये जैसे अभी तक जो नॉर्मल जो क्लाइमेट से रिलेटेड होते तो उसमें हालाँकि नॉर्मल बातें होते हुआ करती, तो अभी यहाँ पर जो है तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ के जलवायु आपदा शिखर सम्मेलन, तो यहाँ पर जो मोदी जी का स्पी मतलब कि स्पीच था तो उसमें भी उन्होंने आह्वान किया था। तो उसको काफ़ी ज़्यादा मतलब उन्होंने कहा कि अब उपदेश देने का काम समय नहीं है बल्कि अब काम करने का समय है, है ना। निश्चित तौर पे जो है तो जलवायु परिवर्तन एक बहुत ही ज़्यादा भयावह समस्या वैश्विक स्तर पर भी हो गई है और धरती से भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है और काफ़ी टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है ना। तो हालाँकि दुनिया भर के वैज्ञानिक और पर्यावरणवादी जो हैं तो कार्बन उत्सर्जन को कम करने पर जोर दे रहे हैं और ये उच्चतम इस बहुत ज़्यादा इसकी मात्रा भी बढ़ रही है। तो भारत जो है तो इसके पहले क्रम में ही मतलब कि मतलब प्रायोरिटी भारत को दी गई बोलने के लिए। तो इसमें भी जो है तो अब आज जो वर्तमान में भारत के पीएम की बातें वैश्विक स्तर पर मतलब लोग काफ़ी ध्यान से सुनते हैं और भारत ने काफ़ी पर्यावरण के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इनिशिएटिव अच्छे कदम भी लिए हैं, जैसे कि सतत विकास और सबको साथ मतलब संयुक्त राष्ट्र के लक्ष्य में भी भारत ने तेज स्तर मतलब कि उसमें बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक भारत की एक्टिविटी रही है। और इसमें जैसे भारत ने पेरिस समझौते के अनुसार भी कदम काफ़ी यथोचित कदम उठाने की पूरी कोशिश भी की है और भारत अपने विज़न भी स्पष्ट किए हैं, जैसे भारत गैर परंपरागत और नॉन फॉसिल ईंधन में जो है तो उत्पादन का लक्ष्य है तो उसको भी दोगुने से अधिक बढ़ाकर लगभग दो हज़ार पचास, दो हज़ार बाईस तक लगभग साढ़े चार सौ गीगावाट तक पहुँचाने का लिए प्रतिबद्ध है। वहीं इस पे पेरिस जलवायु समझौते के तहत जो है अपनी प्रतिबद्धता को पालन करते हुए भारत ने एक सौ पचहत्तर गीगावाट अक्षय ऊर्जा का भी उत्पादन का अपना विज़न वहाँ पास स्पष्ट किया।
ना। और वहीं जो भारत सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पन बिजली जैसे जो गैर परंपरागत ईंधन के उत्पादन है उस पर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने की बात भारत ने वहाँ पास मतलब कि अभिव्यक्त की। तो इससे हालांकि कई देशों द्वारा भारत को अप्रिशिएट भी किया गया। और संयुक्त राष्ट्र संघ के जो वहाँ पास भारत ने छत पर सोलर पैनल भी लगाया है ना। गांधी जी की एक सौ पचासवीं जयंती पे वहाँ पर जो लगभग सोलर पैनल एक सौ तिरानवे जितने देश संयुक्त राष्ट्र के हैं तो उतने पैनल लगाए गए हैं, तो उसका भी वहाँ पर अनावरण हुआ। तो ये भी एक प्रकार से भारत का इसके जलवायु जलवायु को लेकर के जो भारत की संवेदनशीलता और इसको मतलब कि एक प्रकार से एक सकारात्मक कदम ही, संकेत ही करता है वैश्विक स्तर पे। तो ये भारत काफ़ी अच्छा कदम रहा। और जो तो इसका लक्ष्य भी है कि पर्यावरण संरक्षण का संदेश ही भारत ने एक प्रकार से दिया है है ना, इसके ज़रिए, सोलर पैनल के ज़रिए। और ये भी जैसे पीएम का कि पीएम ने वहाँ पर ये भी स्पष्ट किया कि जैसे इसे कमरे के विमर्श से निकाल करके जन आंदोलन बनाने की ज़रूरत है है ना, क्योंकि अब तो बातें बहुत हो गई, अब यहाँ पर से है कि काम करने की ज़रूरत है। और इसके लिए जो है तो देशों को आगे आकर के उसके लिए यथोचित कदम भी उठाने की ज़रूरत होगी। इस दिशा में हालांकि भारत ने भी बहुत ज़्यादा काफ़ी अच्छी इनिशिएटिव लिया, जिसको जैसे जैसे कह सकते हैं कि अपने सड़कों पे सोलर पैनल लगाए गए, है ना। वहीं जो है भारत और फ्रांस मिलकर के अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संगठन भी बनाया बनाया, जो कि वैश्विक स्तर पर काफ़ी अच्छा संदेश इसको माना जा सकता है और इनिशिएटिव अच्छा है। लगभग इसमें से नब्बे देश इसके पार्टिसिपेटर भी हैं। तो इस दिशा में भारत ने काफ़ी अच्छा ही कदम भी उठाए हैं, जिसकी भारत को विश्व स्तर पर सराहना भी मिली है। तो इस तरह तो भारत जो है तो कुछ मामलों में धरती का तापमान घटाने के लक्ष्य की दिशा में बहुत ही एक प्रकार से नेतृत्वकर्ता की भूमिका भी निभा रहा है। तो ये मतलब कि इसी इस दिशा में और भी देशों को मतलब साथ में आने की बातें भी यहाँ पास अभिव्यक्त की गई हैं। तो जब इस पे अब जो है तो एक प्रकार से इसीलिए भारत अपनी जो इस दिशा में काफ़ी अच्छे कदम भी उठाए हैं, इसलिए आत्मविश्वास के साथ विश्व मंच पर भी इन बातों को व्यक्त व्यक्त करने में भी पूरी तरह भारत पूरी प्रतिबद्धता के साथ व्यक्त भी करता है। तो बस आज के इस आर्टिकल में इतना ही। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।